गुड मॉलेंग इस्टूडेंट्स आज हम हमारी ऑनलाइन क्लास में जो नाइन चेप्टर चल रहा था उसमें हम संय जक्ता बंद सिद्धांद को पड़ रहे थे संय जक्ता बंद सिद्धांद की थियोरी मैंने बता दी थी और इसका पार्ट थर्ड आज मैं लेका आया हूं पहले पार्ट में मैंने संय जक्ता बंद सिद्धांद क्या है ये कैसे संकुल योगिकों की जामिती संक्रण चुमके गुणों या रंग की व्याख्या करता है उसकी थियोर्टी कल चीजे बताई थी उसके बाद सेगंड क्लास म ने इसके एक्सामपल देखे थे वी वीटी के बेस तक ऑर आज आज जो हम देखेंगे की सबसे हैं इसपेशल पंई देखेंगे इस्पेसल एक्जामपल देखेंगे जिनके ओपर कोश्च बनते हैं जुए जिनको अपन अपवाद कह सकते हैं कि वह उन वी बीटी के निये मौका पालन नहीं कर रहे यह यहां पर दुर्बल लिगेंट प्रबल बन जाता है उन चीजों को देखेंगे इसकी शुरूबाद मै कि एक एक्जाम्पल से करता हूं संकुल योगिक से जैसे कि आपको यह संकुल योगिक दिया हुआ है कि पांच मैंने बता दी थे छटा है कि सी ओ एनेस थी का होल सेक्स प्लेस टू कि यह आपका योगिक दिया हुआ है संकुल योगिक इसकी हमें जामिती संक्रण चुम्ब के गुण सबकी व्याख्या करनी है किसके आधार पर वी बीटी के आधार सबसे पहले तो नाम इसका बत एमीन कि धनायन संकुल है जो धनावी शित है तो कोबाल्ट आएगा सामा निना कोबाल्ट और इसकी जो ऑक्सिदेशन नमबर कोबाल्ट का केंद्री धाते परमणू का यहां पर तो देखो यह उदासी ने तो एक्स प्लस जीरो बराबर प्लस तो सेकिंडी आजाएगी जब भी आवेश्यत संकुल हो तो उसके पीछे आयन लिखा जाता है अब इसकी देखो आपसे मैं कहता हूं क्योंकि आपने चार एक्जांपल कर लिए पिछली क्लास में तो इसका बताओ भाई तो आप इजीरी बताओगे इसका किसार सबसे पहले केंद्रिय धातु परमान कोबाल्ट का इलेक्ट्रोनिक विन्यास आप लिख दोगे और गन 3d7 4s2 ठीक है वैँ गलती कोई नहीं फिर आप क्या करोगे इसमें से 2 अलेक्ट्रोन निकालोगे तो कोबाल्ट प्लस 2 का इलेक्टोनिक विन्यास आजाएगा ओर्गन 3D7 4S0 यह आजाएगा 4P भी खाली पड़ा है अब आप क्या करोगे इसको दिखाओगे और यहां पर 3D7 3D एक दो तीन और यह चाहर साथ एलेक्ट्रोन कैसे बरोगे पहले तो एक एक बर लूप पांच फिर दो यह साथ एलेक्ट्रोन होगे 4S आपका सब खाली है और 4P भी खाली है यह 3D यह 4S आप 4 यहां से आप आगे आप क्या कहोगे कि सर जो एमीन है NS3 यह प्रबल लिगेंड है प्रबल लिगेंड है तो अंदर के जो N-1D कख्षक के लग्टोन इनका युगमन कर दो इनका क्या कर दो युगमन कर दो और युगमन करने के बाद आप संक्रण में ले लो जितने चाहिए पर छे हैं लिगेंड कितने हैं छे हैं छे के लिए या तो लेकिन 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 यहां पर एक चीज देखो आप कि ये तीन इउगमित alltid अगर अमोनीय एक इनका युगमित करता है फिर भी एक अनपेरद लेक्ट्रौन बच जाएगा कैसे माली जी ये वाला ये स्मय और ये इसमें आयगा तो अन्दर के आपको दो तो D2 एस्पैर था संग्रेन हो गया था हिसा है तो हो गई ना गड़ बड़ आ गया ना देखो एक ट्विस्ट आ गया कि अमोनिया प्रबल लिगेंड है प्रबल लिगेंड होने के बावजूद वो युगमन करेगा फिर भी युगमिक इलेक्ट्रोन बच जाएगा और हमको जो दो के लिए दो डी कख्षक चाहिए वह दो डी कख्षक यहां से मिलेंगे नहीं हमें तो फिर यह अमोनिया अपनी शक्ति क्यों लगा इसमें इनको पेर करने में क्यों अपनी उर्जा खर्च करें इसको तो यह यूँ छोड़ देगा और वह आगे के एस्पी 3 डी टू संक्रन हो कि दुर्बल लिगेंड नस्त्री वैसे प्रबल है लेकिने इस कंडिशन में क्या हो गया है दुर्बल मैं आपको चार पॉइंट बताऊंगा उन चार पॉइंटों से आपके सारे जो माइंड में चल रहा है वो सब कन्फूजन दूर हो जाएगा एक चार पॉइंट में नि यूगमन करेंगा यूगमन करने में ऊर्जा खर्च होती है यह चीज मियात जानते हैं इंका यूगमन करने के बावजूद भी एक यूगमेत रह जाएगा नहीं यहां यह वाला इसका राएगा तो अपनको तो संक्रन के लिए 2 दीकक्षक चाहिए पर अब एक ही मिलेगा क क्योंकि प्रियाप्त संख्या में हमको संक्रण के लिए जो आउशक डिकक्षक मिली नहीं रहे तो इसलिए यहाँ पर एमीन अपनी प्रबलता नहीं दिखाएगा आगे से काम चला लेंगे यहाँ पर फोर्डी भी तो खाली पड़ा है अपन तो बाहर वाले को ले लेंगे क्योंकि यहाँ पर मैं एमीन उर्जा भी खर्च करें और उसके बाद में प्रयाप्त संख्या में रिखते डीकक्षक नहीं मिल रहे इलेक्ट्रों यूगमित फिर भ कंडिशन जहां पर यूगमन करने के पष्चाथ भी यूगमित इलेक्ट्रों बचा रहे इसंसन में इसलिए यहां पर एनस्तिटास की तरह विहार करेगा का उल natomiast करेगा वैर 3D के इलेक्ट्रोनों का युग्मन नहीं होगा युग्मन नहीं होगा अब युग्मन नहीं होगा तो संक्रन इसलिए संक्रन कौन सा होगा SP3D2 अब बाहर वाला बाहर ले रहा है तो बहाईय कक्षक संक्रन बनेगा या जिसको अपन बोलते हैं उच्च चक्रन संक्रन बनेगा मतरो आप जिसमें रहें। बहाय कक्षक संकुल या उच्च चक्रन संकुल या वाला चक्रन संप्रण होगा होगी स्पिन मल्टिप्लेटी इसकी हाई रहेगी उच्छ चक्रन संकुल या बाय कख्षक संकुल बनेगा अब देखो कोवाल प्लस टू संक्रन में कौन-कौन भाले लेंगे यह ती यह संक्रन कौन सा होगा स्पित्री डीटू यह थ्रीडी वाले यह ऐसे कैसे रह जाएंगे कि यह तो यह की हो रहे है और आपके च्छे यह संक्रित कख्षक है जो होगे यह संक्रित कख्षक स्पित्री डीटू यह संक्रित कख्षक है इनमें यह में इलेक्ट्रॉन लॉन पेर अपने देगा तो यहां पर यह संकुल का यह बताता है तामा जामिती सी ओ एनस्ट्री का होल सिक्स प्लस दू यह बन जा रहे यह नस्ट्री लों पेर देगा एनस्ट्री आंस्ट्री यहां अश्ट्री और यहां ? सब कोशन पूछे जाते हैं एक्जांपल दिखें कि पुछ चक्रन संक्रन संक्रन कौन सा है जामिती पता लग गई कि अस्टफल की होगी यह तो फिक्स इसमें तो कोई नहीं नहीं जब चैल गेंड तो अस्टफल की जामिती होती है जामिती क्या जब दो यह सी ओ अब लस्ती एलस्ती कि यह आपके जामिती हो गई है अस्टफल की जामिती हो गई है ठीक है वह इसके बाद क्या होगा चुम्वकिये प्रेकर्टी चुम्वकिये बहुँआ चुम्वकिये गोण में एय युगमिती लेक्ट्रोन उपस्थित है छुम्वकिये एय युगमिती लेक्ट्रोन उपस्थित है अद नू बरावर अंडरूड में एन, एन प्लस टू, तीन एय युगमित लेक्ट्रोन है, त्री, प्लस टू, पंदरा, अंडरूड में पंदरा, पंदरा का मतला, आप का जाएगा, तीन पॉइंट, आठ सा आता जाएगा, क्यों? चार्चोक सोला होता है, तो थी पॉइंट, और रंगीन हो गए होगी, एय युगमित लेक्ट्रोन है, इसलिए कैसा होगा, रंगीन होगा, आनोचो मिक्ये हैं तो है, तो यहाँ पर देखो, आपके लिए खास बात क्या है, आप लोग कलती क्या करते है, एमीन प्रभलेगेंड हैं तो इनका क्या कराते है, युगमन, युगमन कराने के बाद ही आप कंफ्यूज हो जाते हैं, चक्कर में पढ़ जाते हैं, कि यार अब में संक्रण D2, SP3 कैसे करूँ, क्योंकि यहाँ पर तो यह एक है, युगमित लेक्ट्रोन है, अब भी, एक रिक्त कक्षक मिल रहा है, फिर आप क्या करते हैं, एक D यहां स ले, इसको आपको ध्यान में रखना है, वेरी वेरी इंपोर्टेंट, नोट करो इसको भी, इस एक्जांफल को आप नोट कीजिए, अब ही, स्क्रेंशोट ले लिए, या नोट कर लिए इसको, अब देखो, मैं आपको वो चार, की पॉइंट या अपवाद लिखा रहा हूं, जो कि प्रबल लिगेंड और दुरबल लिगेंड से संबन लेते हैं, जो स्पेक्ट्रो रासाइनिक स्रेनी बताई थी, स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज, उस सीरीज के अकोर्डिंग वो तो आपको याद रख नहीं हैं, लेकिन उनके अलावा जो अपवाद है, वो अपवाद आपको भी ध्यान रखने हैं, वो अपवाद भी काम में आते हैं, तो मैं चार पॉइंट हैं, वो चार पॉइंट आपको नोट करने हैं, अच्छे से, ठीक है ना, तो वो मैं आप आपको बता रहा हूं, उसके बाद एक दो एक्जाम्पल और करेंगे आपन, और फिर शाहर विवी टी अपना खतम हो जाएगा, इस तो रख कर रहा हूं मैं की पॉइंट या वेरी वेरी इंपोर्टेंट ये पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं, वे बीटी के लिए, पहली चीज, कि मैंने आपको बताया था कि जिन भी लिगेंड में, ऑक्सीजन दाता परमणों की तरह बिएव कर रहा है, वो दुर्बल लिगेंड होते हैं, जैसे अपने ओच माइनस को लिया था, या अप या अगर आपका केंड्रिय धातू परमानूं को बाल्ट प्लस थ्री, या कोपर प्लस टू आयन है, तो ये जो ऑक्सीजन, जो लिगेंड जिन लिगेंड़ों में, हो नोचीजन दाता परमानूं की तरह बिएव करता है, वो प्रबर लिगेंड की तरह बिएव करेंगी, व जिन लिगेंडों में ऑक्सिजन दाता परमानू होता है वे सामानेता दुर्बल लिगेंड होते हैं लेकिन लेकिन यदी केंद्रिय दातु परमानू कोबाल्ड प्लस थ्री बला कोबाल्ड प्लस थ्री या कोबड़ कोबाल्ड प्लस थ्री दू यह वह वह तो यह यह लिगेंड अ प्रवल की तरह भी है वो करते हैं याज रखना है वहवार करते हैं करते हैं पहला पॉइंट अच्छे से नोट कर लो ये अगर आपका केंद्रिय दातु परमानों कोबार प्लस 3 या कोपर प्लस 2 है तो जो आपके यह लिगेंड है कौन कौन से ओ माइनस टू ओ एच माइनस ऑगजलेटो और या एज टू यह यह लिख भी दिये भई यह यह लिगेंड जो वैसे तो कैसे हैं दुरबल है पर इनकी उपस्तिति में प्रबल लिगेंड की तरह बहें करेंगी ठीक है यह तो यह पॉइंट आपक यह सारे आपको बुख में नहीं मिलेंगा यह पहले मैं बता देता हूं बूक में नहीं बताएगा यह कम्पिटिशन में के लिए हैं जो था वो मैं सब्सक्राइब के पहले और सेकंड पार्ट में कर चुका हूं पहला और सेकंड पार्ट आपकी RBSC के लिए काफी है थर्ड पार्ट बने इस्पेशल उन बच्चों के लिए बनाया जो कि कंपिटिशन देने वाले हैं आगे के लिए यह कंफ्यूज ना हो कहीं पेपर टफ आजाए तो उस्टफ पेपर में आपना उन्सों दूसरा पॉइंट क्या है कि कि ए एनस्थ्री सामाने ता कि प्रवल कि लेगेंड है लेकिन यदि केंद्रिय धातू आयन लेकिन यदि सीय में केंद्रिय धातू परमानू थ्रीडी स्रेणी के थ्रीडी स्रेणी के धातू प्लस टू ऑक्सी करण अवस्था में है ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो यह है कि दुर्बल लिगेंड की तरह भी है करेगा कि दुर्बल लिगेंड की तरह कि वहवार करेगा जैसे कौन कौन से सीय में कौन कौन से के दातू परमानू जैसे क्रॉमियम प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में कौबाल्ट प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में एफी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में ठीक है न यह आपका एमन प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में तो इस कंडिशन में केंद्रिय दातु परमणु अगर इन ओक्सिकन अवस्ता में कौन से 3D स्रेणी के 3D स्रेणी के तत्व आपको पता है ना कौन-कौन से इसकेंडियम तार्टेनियम वैनेडियम क्रोमियम मेगनी जायरें को बार्टिकल कॉपर जिंग तो यह अगर प्लस टू ऑक्सिदेशन स्टेट में तो इसका अभी अभी आपने देखा था मैंने आपको अभी बताया था के त्री को स्टू संकुल बताया था उसमें आपने देख लिए इससे पहले एक्जम्पल में देख रहा था नहीं दूर्बल लिगेंड की तरह वेवार कर रहा था क्योंकि कोबाल्ट है जो प्लस टू अगर यह पॉइंट याज रखना है फिर तीसरा पॉइंट तीसरा पॉइंट आपको क्या दिहान रखना है कि कि अगर धातु आयन 4D और 5D स्रेणी के अगर CMA केंजने धातु परमाणू 4D 5D स्रेणी 4D 5D स्रेणी के धातु प्लस 4 ओक्सिडेशन स्टेट में हो तो सारे लिगेंड सभी लिगेंड क्या हो जाते है उनके लिए प्रबल हो जाते है तो सभी लिगेंड सभी चाहे दुर्बल हो चाहे प्रबल हो सारे के सारे लिगेंड प्रबल की तरह वहवार करेंगी सभी लिगेंड प्रबल लिगेंड की भाती वहवार करते हैं लिगेंड की तरह वहवार करते हैं ठीक है और लास्ट पॉइंट आपको क्या याद रखना है कि अगर आपका एन माइनस वन का जो दिन्यास है कर दिमाइन समर्ण का विन्यास एस इसे में इम्हाइब या तो एक अलेक्टरन हो या तीन या पांच हो या साथ हो या नो हो डिए फाइफ डिए ऌए नाइन है हो तो कि प्रबल लिगेंड दुरबल की तरह बुएवार करेंगे और तो प्रबल लिगेंड प्रबल लिगेंड दुरबल की तरह जैसे इसमें किया था कि दुर्बल लिगेंड की तरह वैवार करेंगे लेकिन कि इसमें भी क्या है रखना है सी ओ और सी एन माइनस हमेशा प्रभल लिगेंड नी रहते हैं यह दुर्बल की तरह कभी वैवार नहीं करेंगे हमेशा सी ओ ऋ य मंक्रीट लिगेंड कर atac thisug Snन माइनस हमेशा प्रभल की तरह वैव करेंगे क्योंको यह सबसे प्रभल है प्रभलत मऩी प्रभल तम इनकी प्रभलता दिक तक यह तो हमेशा प्रभल की तरह वेवार करेंगे बाकी बचे होई परबल लिगेड दुर्बल की तरह विवार और वो इनका क्या नहीं करेंगे युगमन नहीं करेंगे पर ये तो युगमन करेंगे तो ये चार पॉइंट आपको द्यान में रखने हैं यह अपवादों में काम आएंगे कौन-कौन से कि ऑक्सिजन दाता परमाणों वाले जो लिगेंड है वह वैसे तो दुर्बल होते हैं लेकिन कोबाल्ट प्लस थ्री और कॉपर प्लस तू के साथ वो प्रबल की तरह वहवार करते हैं एक पर यह पॉइंट दिया लगना है तो फिर वो दुर्बल लगन की तरह वैवार करेगा वह युगमन नहीं करेगा आंत्रिक डी कक्षकों के लक्टोनों का युगमन नहीं करेगा तीसरी चीज़ अगर आपका केंजरी धातु परमाणों 4D और 5 स्रेणी के धातु प्लस फॉर ऑक्सिडेशन स्टेट में सी एम क्लोरीन क्लोरीन लेलो औक्सिजन वाले लेलो दुर्बल भी प्रबर बन जाएंगे अर लास्ट अगर आपका डी कक्षकों का विंखान यह है ओरड नमब डी 1 डी 3 दी 1 तो प्रबल लिगंड दुरबल की तरह विहार करेंगे लेकिन कॉबाल्ट और स्टाइब स्टूरी को प्रबल की तरहीं वहवार करेंगे यह पॉइंट याद रखना भाई अब इसका एक एक्जाम्पल देखेंगे अपन को यह कि इसका स्क्रीन शोट लो अच्छे से इनको नोट करो फिर एक लास्ट एक्जाम्पल करा रहा हूं मैं यह इसको रफ कर दूँ श्क्रीन शॉट ले लीजी इसका फिर इसको रफ कर रहा हूं मैं अग्प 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 कि अग्जाम्पल ले रहे हैं इन्हें अप्वादों से ले रहे हैं कि एफी कि सी एन का होल सिक्स और इसके पर प्लस थ्री चाहर दें कि यह पहले तो इसका नाम लिखो एक्जासाइनों एक्जासाइनों इसके सिंपल नेम आएगा सिंपल नेम इसका क्या आता है आए रहे लिख सकते हैं ऑटी अइन और ऑक्षिटेक, औक्षिडेशन नमबर क्या होगा? ठीन ही होगा क्योंकि छए साइनों एक्स माइनस 6 परावर प्लस 3 यह माइनस का 6 दर्जाएगा एगा प्लस का 6 सोरी सोरी माइनस का 3 है फिर तो यह भी बच्छीन हो जाए ठीक है यह माइनस का तीन है माइनस तीन तो यह एक्स पर अवर प्लस थ्री हो जाएगा है फेरेट थर्ड आयों यह अपने ऑक्सिक नाम की ग्याद कर दिया प्लस थ्री है वही काम करूं वी बीटी के अनुसार एफी कौन से नंबर पर आता है 26 नंबर पर ऑक्सिडेशन इसका लिख 3D64s2 24 खाले है अब देखो यहां पर अपने को एफी प्लस थ्री का चाहिए प्लस थ्री का में असके बर्र कस निकाले और इसके बाद़ा अच्डार्ब एलेक्तम निकालते है तो यहां से निकलेगा टेंगेस से तो एफी प्लस थ्री का विद्ट्न के हो जाएगा organ 3d5 4s0 4p0 4db0 ह одним हM हावई इसको केंदरे विन्यास 3D में 5 एलक्टवन है ये 5 एलक्टन आ गई फ्रेस आपका खाली है 4p भी खाली है और ये 4d कि यहां पर देखो कि साइनों कि मैंने तुमसे कहा था कि अगर दीवन दीथ्री दीफाइफ दीसेवन दीनाइन विन्यास हो तो प्रबल लिगेंड भी दुर्बल की तरह बियाव करते हैं और इलक्तरों का युगमन नहीं करेंगे लेकिन यहां पर क्या है साइनो हैं मुझा है कि यह अबाल लिगेंड है कार्बोनिल और साइनो है जो डोनों दो प्रबल मीजा प्रबल हां तो यह क्या करेंगे इनका युगमन करेंगे क्या करेंगे इनका युगमन करेंगे युगमन करेंगे तो देखो इसमें दो आ जाएंगे इसमें दो और इसमें एक पर दो अपन को मिल जाएंगे ने D2, D के दो मिल जाएंगे फिर भी खाली तो यहाँ पर जो संकन होगा तो कौन सागर डी टू एस पी थ्री तो कि छह हैं तो देखो साथ सी एर माइनस प्रभर लिगेंड है अब रभर लिगेंड है अब आता है 3D के इलेक्ट्रों का युगमन करेगा युगमन करेगा वैर कि संक्रण कि संक्रण D2 hp3 क्योंकि दो अपन को डी कक्षक में तो दो डी कक्षक नहीं मिलते तब अपन युगमन नी करा ति भार वाले को ले लेते हैं क्याई 2 hp3 होगा कि तथा कि ये अंतै कख्शक संकुल है अंतै कख्शक संकुल कि या निम्न चक्रन संकुल बनाएगा कि निम्न चक्रन संकुल कि बनाएगा कि हाँ वह करा दो इसका जुगमन कराओगे एफी प्लस टू कि इसमें तो हो जाएंगे आपके त्रिटी नज़र कि इसमें दो इसमें दो इसमें एक और यह दो खाली मिल गए अपनको एक फॉर एसका मिल गया तीन इसके मिल पी के यह इनकी जरूती नहीं पड़ी तो यह आपका संक्रन हो जाएगा है दे टू एस पी थी अब इनको यह बना दो एफी सी एन का होल सिक्स माइमस इसकी करोगे तो कैसे होगा यह तीन तो इदर लिख दो एक है युगमित एलेक्ट्रॉन और यह चाह है एक साथ एक दो पीन चाहर पार चाहर चाहर है डी टू एस पी थी संक्रित कख्षक आगे छे इन सब में कौन देगा साय साय नौ एलेक्ट्रॉन देगा लॉन पेर इन्होंने लॉन पेर दीदी यह आपके यह बन गया तो संक्रिन पता लग गया डी टू एस पी द्री जामिती अस्टफल के ही होगी आपके जामिती होगी अस्टफल की है अब चीज आती है निमने चक्रिन संकुल क्यों है क्योंकि एक यह इंग दिलेक्ट्रॉन है देखो निमने चक्रण। उँचे पता लगता है जिसके पास जितने जाता जितने ज़्यादा एयुदमितीलक्टरन होते वह उच्छ चक्रण संकुल होते свобод यंज इसके पास एक ही है इसकार से यह क्या वह जाएगा निम्य चक्र संकुल हो जाएगा अब चुम्ब की एक गुण देखोगे आप इसके तो एक यूगमित लेक्ट्रॉन है इसलिए अनुचुम्ब किये रही गाए एक यूगमित लेक्ट्रॉन है तो न्यू बराबर अंडर उड में एन एन प्लस एक प्लस दो तीन एक तीन अंडर उड़ चार होता तो दो आ जाता तो यह आएगा बन पाइंट फॉर वोर मागनेटों और रंगीन होगा यह तो यह दूनों की व्याख्या कर दी है तो जो मैंने चार पंट बताए वो की पाइंट है उनको ध्यान दिखोगे तो हर चीज सम में आ जाएगी ऐसे आप लोग कर्फ्यूज नहीं हो गया किया ऐसा की हो रहा ऐसा किया हो यह यह भी अच्छा एक्जाम्पल है और दियान रशना है आप भी बना कर देखें आपकी कोर्स में केवल अस्ट फलकिया और चतुस फलकिया तो इनहीं पर आप ट्राइब करें सं कमियां भी ले लेंगे कल मैं आपको ऐसे करूंगा एक दो एक्जाम्पल और बता दूंगा और इसकी कमियां कल वी बीटी को खत्म कर देंगे कल आपको लिखेंगे यह टॉपिक अपना क्या रहेगा संद्रक्ता बंद सिद्धान्त की कमियां ठीक है लिए तब तके लिए कर दो कर के है, प से दिए finger क्ड़सा एक ली बंद बंद झालोत की का है लियां ईता थ corporations